नमस्कार दोस्तों, आपका Naresh टेक यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो हमारी doorbell wiring कनेक्शन की है। तो दोस्तों, ये जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो दोस्तों, इसको आप प्लीज़ ध्यान से देखिए और इसे पूरा देखिए, क्योंकि ये ज़्यादा लंबी भी नहीं है और इसको आप देखेंगे तो ये आपके बहुत काम आ सकती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हम जब घर में बेल लगाते हैं तो उसको हम सिर्फ क्या एक बेल पुश लगाते हैं, लेकिन हम इसको एक स्विच लगाना चाहिए। ये स्विच क्यों लगाते हैं ऑन ऑफ स्विच, ये बहुत काम का है। अगर हम ऑन ऑफ स्विच लगाएंगे तो ये जो बेल है हमारी लॉन्ग लाइफ चलेगी। तो इसलिए दोस्तों, मैं इसको आपको पूरा बताऊंगा कि हम स्विच क्यों नहीं लगा, क्यों लगाते हैं और स्विच को हमारा लगाना क्यों जरूरी है। तो दोस्तों, पहले मैं इसको आपको कनेक्शन बताऊंगा, उसके बाद मैं बीच में ये भी बता दूंगा कि हमें स्विच क्यों लगाना होता है और जी क्या काम आता है हमारे। तो दोस्तों, ज़्यादा वक्त न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो लाइन वाली वायर है इसे हमें स्विच के साथ कनेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स, हमें ये जो लाइन वाली वायर है इसको हमें एक न्यूट्रल वायर है और एक लाइन वायर, और लाइन वाली वायर को हमें स्विच के नीचे वाले पोर्शन के साथ कनेक्ट कर देना है। ये जो स्विच का नीचे वाला पॉइंट है इसके साथ हमें लाइन वायर कनेक्ट करनी है और फिर हमें ये स्विच का जो ऊपर वाला पॉइंट है यहाँ से हमें इस वायर को बाहर निकालना है और आके इसको आप बेल के ऊपर वाले पोर्शन के साथ कनेक्ट कर दीजिए। आप इसको नीचे भी कर सकते हैं, ऊपर भी कर सकते हैं। तो मैं इसको फिलहाल ऊपर कर रहा हूँ, आप नीचे भी कर सकते हैं क्योंकि स्विच में हमेशा कनेक्शन नीचे ही देना होता है। लेकिन ये हमारा master Switch लग चुका है इसलिए इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप इधर भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस स्विच को हम master Switch कहते हैं। ये मैं यही जरूरी बताना चाहता था कि स्विच हम क्यों लगाते हैं। तो फ्रेंड्स, जब बारिश के दिनों में क्या होता है कि बरसात के दिनों में जो हमारी जो म्यूजिक वाली बेल है ये हमेशा बिना उसके ही चलती रहती है। आप इसको ऑन नहीं करेंगे तब भी चलते रहेगी, क्योंकि इसको वहां से अर्थ मिलता रहता है और मेन जहां से जाता रहता है स्विच शॉर्ट हो जाता है। बाहर वाला स्विच जो है ये बाहर ही लगा होता है मेन गेट पे, तो इसमें पानी जाने की वजह से ये आपस में शॉर्ट हो जाता है पॉइंट और करंट पास कर देता है और जो बेल को चला देता है। तो दोस्तों, इसको हमें master Switch तब हमें बारिश के दिनों में बहुत काम आता है। इसको हम अंदर से बंद कर देंगे तो हमारी बेल जो है ये अपने आप नहीं बजेगी। तो दोस्तों, इसलिए हमें master Switch लगाना चाहिए। और master Switch और भी काम आता है, क्योंकि जब हम कहीं बाहर जा रहे हैं तो घर में हमें ला करके 10-15 दिन के लिए बाहर जाना है तो हम स्विच को अंदर से बंद कर जाएँगे ताकि कोई बाहर से इसको ऑन ऑफ़ करके जला ना दे, क्योंकि कोई बार बार इसको जलाता रहेगा तो ये जल जाएगी। इसलिए जब भी हम घर से बाहर जाएँ, 10-15 दिन के लिए कहीं बाहर जा रहे हैं तो हम इसको अंदर से बंद कर सकते हैं। इसको स्विच को अंदर से आप ऑफ़ कर देंगे तो आगे करंट नहीं जाएगा और bell नहीं चलेगी। तो दोस्तों, अब इसको हमें क्या करना है, जो bell का नीचे वाला पॉइंट है यहाँ से हमें वायर को लेना है और ये bell की जो दो तारें होती हैं उसमें से एक वायर को लगा देना है। तो bell की जो दो वायरें हैं इसको हम किसी को भी लगा सकते हैं, इसका कोई नेगेटिव पॉजिटिव नहीं होता। इसको आप किसी भी bell की किसी भी वायर को आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो हमारी न्यूट्रल वायर है इसे हमें क्या करना है, इसको हमें डायरेक्ट ही सीधा इसके साथ bell के साथ कनेक्ट कर देना है। तो दोस्तों, इस प्रकार हमारे जो जो कनेक्शन है बिल्कुल कंप्लीट हो जाते हैं। और जो ये master Switch का मैंने बताया ये आप ज़रूर लगाएँ, क्योंकि इससे हमारी bell की लाइफ जो है वो लॉन्ग हो जाएगी और दूसरा ये बार बार ख़राब नहीं होगी। और जो मेन बात है वो बरसात के दिनों में ये अपने आप नहीं बजेगी, क्योंकि म्यूजिक जो bell होती है ये थोड़ी सी करंट यहाँ से भी पास होने से ये अपने आप ही चल पड़ती है। तो इसलिए इसको अगर आप master Switch लगा देंगे तो ये नहीं चलेगी। ये बहुत काम का एक पॉइंट है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, प्लीज़ अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे साथ आगे भी बने रहिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स.